तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह V G R super hair trimmer machine है जो कि चालू नहीं हो रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं मैं इसको ऑन कर रहा हूं लेकिन ये चालू नहीं हो रहा है, यह वर्किंग कंडीशन में नहीं है। तो दोस्तों ये चालू क्यों नहीं हो रहा है, इसमें प्रॉब्लम क्या है, तो इसको आप कैसे ठीक करेंगे, ये पूरी बातें आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसको जब ऑन कर रहा हूँ तो ये बिल्कुल भी चालू नहीं हो रहा है। तो दोस्तों चालू ना होने के पीछे कारण क्या क्या हो सकता है, इसको वन बाय वन हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। तो ओपन कहाँ से होगा, नीचे यहाँ पर स्क्रू दिया गया है चार कोनों में, तो हम इन चारों स्क्रू को खोलेंगे, उसके बाद यह आसानी से ओपन हो जाएगा। अगर आपके trimmer में नीचे में स्क्रू नहीं है तो आप ऊपर का ये वाला कवर निकालेंगे तो स्क्रू देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये स्विच को हम चेक करेंगे, क्योंकि स्विच चालू रहेगा तभी यह चालू होगा और सही रहेगा। तो, तो स्विच को कैसे चेक करेंगे, इसके दो टर्मिनल है, तो एक साइड से दूसरे साइड करंट पास करता है। तो हम इसको मल्टीमीटर से चेक करेंगे। मल्टीमीटर को यहाँ पर बजर मोड में, जी हाँ दोस्तों बजर मोड में यहाँ पर सेट करेंगे और यहाँ पर हम कंटिन्यूटी चेक करेंगे कि बटन काम कर रहा है कि नहीं। यहाँ पर हम मीटर को चेक करते हैं, मीटर सही है। अब इस स्विच के दोनों टर्मिनल में रखेंगे तो यहाँ पर सप्लाई नहीं बता रहा है, तो हम इसको इस साइड करेंगे, पुश करेंगे। तो अब हम यहाँ पर चेक करते हैं कि ये इसमें करंट पास कर रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर करंट पास कर रहा है, यानी कि कंटिन्यूटी बता रहा है। इसका अर्थ ये है कि इसका स्विच एकदम ओके है, ठीक है, ओके है यानी कि सही है। तो अब हम क्या करेंगे, अगले बार यहाँ पर इसका बैटरी को चेक करेंगे डी सी एन ट्वेंटी में सेट करके। ये बड़ा बड़ा सोल्डिंग लगा हुआ है, आप देख सकते हैं ये बैटरी का पॉइंट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटरी का कोई वोल्टेज नहीं बता रहा है। और कस्टमर का कहना था कि ये ख़राब होने से पहले इसको फुल चार्ज किया था, लेकिन अभी इसमें वोल्टेज नहीं बता रहा। तो क्या हो सकता है प्रॉब्लम, तो प्रॉब्लम इसका बैटरी में भी हो सकता है। तो इसको जानने के लिए हम यहाँ पर ये पहला स्क्रू और यहाँ पर इसका जो दूसरा स्क्रू ये लगा हुआ, इसको हम ओपन करेंगे और सर्किट को उठाएंगे। उसके बाद नीचे में जो बैटरी लगा है उसको देखेंगे, चेक करेंगे कि क्या परेशानी है इसके अंदर। तो यहाँ पर हमने दोनों स्क्रू निकाल लिए। अब दोस्तों इसका जो सर्किट है उसको हम यहाँ पर से उठाएंगे और इसके अंदर जो बैटरी है उसको देखेंगे। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये इसका जो बैटरी का एक टर्मिनल है, ये यहाँ सर्किट पे डायरेक्ट जुड़ा हुआ रहता है, ये टूट चुका है। आप देख सकते हैं ये वाला पॉइंट यहाँ सर्किट से टूट चुका हुआ है, जिस कारण से बैटरी का सप्लाई सर्किट में नहीं जा रहा है और ये हमारा trimmer काम नहीं कर रहा है। तो अब क्या करेंगे, इसमें एक हम वायर लगाएंगे जंपर। जैसे कि आप देख सकते हैं इसको पहले भी रिपेयर किया गया है, पहले से एक जंपर लगा हुआ है एक साइड, तो हम दूसरे साइड भी एक वायर लगाएंगे दो, लगभग दो इंच का, ठीक है। तो हम यहाँ पर जहाँ पर ये बड़ा वाला सोल्डिंग हुआ है बैटरी का पॉइंट, यहाँ पर हम इस वायर को सोल्डिंग करेंगे अंदर की तरफ। दोस्तों ये trimmer जो होता है नीचे कई बार हाथ से छूटकर गिर जाता है, जिस कारण से हमारा trimmer का कोई बैटरी का पॉइंट टूट जाता है या किसी चीज़ का पॉइंट टूट जाता है और हमारा trimmer काम नहीं करता। तो ऐसा प्रॉब्लम भी आ जाता है इस कारण से।
तो अब यहाँ पर बैटरी के इस पॉइंट में जोड़ देंगे और इसके बाद आपको चला कर दिखाएंगे कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो नहीं। तो आप देख सकते हैं हमारा जो trimmer दोस्तों वह अच्छे से वर्क कर रहा है, एकदम दौड़ रहा है, आप देख सकते हैं ना। तो इसका प्रॉब्लम यही था कि इसका जो बैटरी का पॉइंट टूटा हुआ था। तो दोस्तों इसी तरह से आप पहले स्विच को चेक करेंगे, बैटरी को चेक करेंगे, बैटरी सही रहता है तो आपको इसके सर्किट को चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप फॉल्ट को पता कर सकते हैं और इसका रिपेयर घर पर आसानी से कर सकते हैं।